तो ये देखिए कोड़े का खेत है इतना सारा कितना कोड़े लगे हुए है मैं आपको सब दिखाती हूँ ये देखिए एक यहाँ पे है दिख रहा है आप सबको तो ये देखिए मैं यहां से इसे तोड़ ले रही हूँ कोहडा पंकिन कैसा लग रहा है दोस्तों अब देखि एक और तोड़ने वाली हूँ यहां से तो यह देखिए यह देखिए मैंने तोड़ लिया है तो मैं एक और तोड़ने वाली हूँ यहां से देखिए यहां भी कितने प्यारे प्यारे लगे हुए हैं और एक मैं यह भी तोड़ लेती हूँ तो हेलो गाइज, इसको मैंने दो लिया है, और इसके इंगेडिन्स देख लेते हैं, तो मैंने आपे हरी धनिया, लाल मिर्च, अद्रक लेसन लिया है, हल्दी पावडर, नमक, और ये मस्टर्ड सीर, यानी कि सरसू, तो सबसे पहले मैं क्या तरूंगी, ये कट्दू को कट् ये कुर्कि हमारे यहां और इनी काटती है आजमी इसमें कट लगाते हैं सभी ऑर इनी बाता है अब ये क्यूं है, ये मुझे भी नी पता है कर तो शुर्डर सब्सक्राइब लिए बादीर के निया अगों नायकोतो निया बचाइब कर दियां देखाब डिल दो दो खुड़ी निया लाद आ पार नियाकोतो है इसाट रही है। वोद नरम है ये। मैंने शोटा वाला लिया। इस पलग रहा है। इसकी स्टीड है। मैं अला कर दूंगी। ये वाथ अंदर अगुसा लेना है। प्रूल शोटा लिया। इस वाला लगता है। ये सब्जी में कर रही हूं। तो अब में डाल रें मस्टर्ड ओयल, गड़ाई हो गड़ा हो गड़ा है गरम काफी है तो अब मैं इसमें लाल मिर्स डाल दे रहें तो अब मैं ये श्कासू इसके अंदर डाल दे रहें अब बढ़ते हैं मसाला की तुने के लिए यानि की मस्कट पीज तो चलीए ऐसे पोड लेती हूं वस्ये मुझे सीनी इंग्रेडियंस लेना है ज्यादा कुछ नहीं लेना है दोस्के पिपल की है तो इसे तड़ा से पानी डाल के में कीज़ें आपको सिलबटे का मसाला कैसा लगता है कमेंट करके जबद आईए उझे मसाले पीज चुके है इसे एकदम बारिक पीजना है दर दरा ना रहे तो यह मैंने पीज लिया है उठा ले रही हूं अब दोस्के अब मैं यह मैं जो मसाला पीस कर लाई हूं अब डाल दूगी आइडिंग इस एपॉर्चिश एप्यों अब ज़ुड़ी डाल लूँगी एक शुटी बड़ी आपको इसमें नमाक आपको वाली एक आपको बागता आपको बाचत के अब़ें ऐसे नमाक आपक मैंने अपने face के according डाल दिया है अब इससे पकाऊंगे में 10 मिनट के लिए ताइ फ्लेट मिढगे रिंग में फ्रेंस से देखिये इसका कलर जिसे पीस बहुत पसंद होगा तो ये पता ही होगा ये मस्टर्ड का कमाल कैसा रहता है मस्टर्ड सीर्स इसकी फ्लेवर कितने अध्य रहते है तो कुछ ये पिश के जैसा तेस्ट आता इसका पिश करी के जैसे तो मेरे घर में कद्दू की सब्जी इस प्रकार से बहुत पसंद आता है आप सब भी ट्राय करिए ये बहुत डिलिशिस बनता है कमी इंग्रेडियंस में से ये सब्जी बन जाती है तो ये रेस्पी आपको कैसी लगती है मुझे कमेंट करके जहुत बताएं अब मैं गयस को लोग फ्लेम पे कर देती हूं तो पांच मिनित के लिए और पकाएंगे इसे अब दोस्तों ये अमकीन जू है ये ओल्मोस्ट दर है तो ऐसे ऐसे मैं दबा लिए जिए थोड़ा ये सॉप्ट हो जाएंगे तो हमें इस एक दम इस ब्लायम कर लेना है हाँ हाँ दो मिनट और लादेंगे एक बेडी तो मेरे तोस्तों ये कतु की सब्सी तयार हो गए ये ड़ी स्टाइल से अनि इस पे दरिया और विश्ट से गावेश कर दिया है तो आपको ये रेसीपी कैसे होगी तो मुझे कमेंट करके जरूर बता हर्मेंट